नीट काउंसलिंग 2023, MCC नीट काउंसलिंग 2023 के जरिये नीट 2023 के पात्र उम्मीद्वारों को शासकिया कॉलेजों की 15 प्रतिशत अखिल भारतिया कोटा AIQ सीटों में प्रवेश दिया जाता है। इसके साथ ही डीम्ड केंद्रिय विश्मविद्यलेओ, ESIC, AFMS, AMS, जिपमर 100% सीटों पर और और BSC नरसीं कार्यक्रमों में प्रवेश भी MCC नीट काउंसलिंग 2023 के आधार पर दिया जाता है। नीट काउंसलिंग की सूचना आधिकारिक वेबसाइट mcc.nic.in पर जारी की जाती है। नीट 2023 की MCC नीट काउंसलिंग 2023 डेट भोशित होते ही उससे यहां अपडेट किया जाएगा। साल 2023 में कुल 11,45,976 ने नीट परीक्षा उत्तीर्ण किया जो इस वर्ष नीट काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। आज हम डिसकस करेंगे नीट कॉमन काउंसलिंग के बारे में। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें। ताकि एडमिसिंग से संबंदित जानकारी हम आप तक पहुँचा पैं। इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि इनमें आपकी क्या राय है। तो इस टेट्स द्वारा ये राय दी भी जा चुकी है। और ये कोमेंट्स पहले भी मांगे गए थे इस से जब कोमन काउंसलिंग का ड्राप्ट तयार गया था। यानि मई मन्त में भी सबी स्टेट्स से ये रूल मांगे गए थे, ये कोमेंट्स मांगे गए थे और अभी भी ये 14-15 जोन को DGHS द्वारा सभी states से ये comments मांगे गए हैं और उनको rule भी बताया है अभी ये क्या-क्या rule हैं कैसे कैसे होगी वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ इस वीडियो में जो हम topic cover करेंगे वो ये हैं कि जो common counselling होगी उसके क्या rules हैं यानि कि DGHS ने states को क्या-क्या rule बत बता देता हूँ उसको एक simple language में समझा देता हूँ simple language में कि क्या-क्या states के लिए DGHS ने कहा है क्या rules बताये हैं और क्या comments के लिए बताया है उनको इसके बाद में procedure के बारे में भी बात करेंगे कि common counselling का क्या procedure रहेगा किस student को loss रहेगा और किस student को profit रहेगा जायर सी बात है क कि कोई भी अगर नई सीज implement होती तो किसी ना किसी को नुकसान तो होता ही है आइदा होता है लेकिन किसी ना किसी को नुकसान भी होता है और इससे भी नुकसान होगा वो कैसे होगा ये मैं आपको इस वीडियो में briefly बताऊंगा और ये कब से start होने वाली है इसके बारे में भी हम बात करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जब common counselling होगी तो उसका एक ही जगए registration होगा ज्यादा तरह संभावना यह है कि MCC ही यह common counselling करवाएगी लेकिन चाहिए नाम कोई भी हो MCC हो या कोई और body का कोई नाम दे लिए गया हो वो counselling करवाए लेकिन procedure same ही रहेगा जो MCC counselling करवा रही है वही procedure रहेगा यानि कि counselling के लिए कोई भी authority रहे MCC रहे या फिर DGHS किसी other bodies को यहां nominate करे rules जो मैं बताऊंगा वही रहने वाले हैं यहां पर जो DGHS ने states को बताए तो registration का process same वैसा ही है पहले MCC पर भी registration करना होता था MCC की website पर और state में भी registration करना होता था लेकिन अभी एक ही जगह आपको registration करना है एक ही जगह security money देनी है एक ही जगह registration fees देनी है वो है MCC की website पर या किसी अन्य body जो भी nominate होगी उसके उपर तो registration का जो process है वो सहमी रहेगा पहले जो MCC का हुआ करता था अब जो MCC counselling करवाता था पहले DU quota की भी करवाता था और इसमें जिपमर की भी जो domiciled है जिपमर के उनका भी करवाता था और All India और Open ESIC सभी का MCC द्वारा counselling करवाया जाता था लेकिन जो उनके domiciled हैं जैसे की DU का है जिपमर का है उनसे जो fill करवाई जाती थी details वो उनसे class 12 की और domicile details फिल करवाई जाती थी तो ये details अब की बार भी करवाई जाएगी यनि common counselling में भी ये करवाई जाएगी कहने का मतलब ये है कि आप जिस state के लिए domicile जिस state की domicile रखते हैं उस state की यहां आपको 85% seats मिल होंगे तो यहां पर आपसे आपका domicile state पूछिया जाएगा उसकी detail यहां फिल करवा लिजाएगी तो उसमें आप एक तो open seat के लिए eligible है और एक all india 15% के लिए eligible है और आप अपने state के 85% seat जो government के लिए है उसके लिए भी eligible है तो यहां mcc द्वारा यहां यहां यह आपसे फिल करवा लिया जाएगा कि आपकी domicile क्या है आप कि state के लिए eligible है और उसकी 85% seat आपको allot की जाएगी merit के according यहां पर एक option दिया जाएगा कि all india quota और यहां पर state का भी एक option आपको मिल जाएगा कि आप क्या state quota के लिए भी counseling करवाना चाहरे हैं तो state quota के लिए counseling करवाना चाहरे हैं तो जिसके लिए आप eligible है वहां के लिए आप इसमें apply कर सकते हैं इसके बाद में यह choice feeling कैसे होगा फिर यह भी confusion है तो आप जैसे ही registration करेंगे अभी जैसे की इसमें state का भी आपका यहां पर ही registration हो जाएगा सभी states में आपको registration करने की जोड़त नहीं यह एक ही जगे registration हो जाएगा registration करने के बाद आप choice feel करेंगे अभी existing system में क्या है इसमें क्या है कि जैसे यहां एक college आ रही है जोदपुर जोदपुर का यहां ओल इंडिया कोटा दिखा रहा है उसके बाद इसके नीचे यहां पर जो ओल इंडिया कोटा दिखा रहा है वहां पर यहां आपको state कोटा और दिखाएगा यहां state कोटा जैसे ओल इंडिया कोटा है उसी के नीचे वही college में जैसे यहां ओल इंडिया कोटा है तो यहां state कोटा दिखाएगा same college के नाम से तो आप जिस state के लिए eligible हैं उसी state की यहां पर college दिखाई देगे जैसे example के तोर पर आप राज़स्तान state के रहने वाले हैं तो राजस्तान स्टेट में जो जोदपूर की कोलेज है वो आपको दो जगह दिखाई देगी एक तो ओल इंडिया कोटा में आप इसके लिए eligible हैं 15% के लिए इसमें आप भी eligible हैं और अगर आप राजस्तान के रहने वाले हैं तो यहां यह सेम कोलेज इसी के नीचे इसी के नीचे जोदपूर यहां इस्टेट कोटा लिखा हुआ मिलेगा यहां तो आप इस्टेट कोटा भी यहां सेलेक्ट कर सकते हैं तो एक कंडिडेट यहां दो कोटा सेलेक्ट कर सकता है ओल इंडिया कोटा भी सेलेक्ट क उनको उनके स्टेट की कोलेज दिखाई देगी जो यूपी का रेने वाड़ा है उसको लखनव की दो कोटा की कोलेज दिखाई देगी एक ओलिंडिया कोटा और दूसरा स्टेट कोटा जो गुजरात का है सूरत की कोलेज उसको दो जगे दिखाई देगी एक ओलिंडिया कोट और सी टेरे कॉंटा लेकिन जो सूरत की कोलेज है अधर स्टेट कम डिटेर को All India से में ही दिखाई देगी ससारी की सारी आपको Open कटा में दिखाई देंगी मैंने यहां पर बताया कि आप 15 परसेंट के लिए लिजिबल है और इस्टेट कोटा के लिए भी च्वाइसे एक जगेसे ही करनी है आपको यहाँ दो कोटा शो होगे वो आपके domicile के according शो होगे आप जिस 85% state की domicile रखते हैं जिस state की domicile रखते हैं उस state के ही college आपको state quota के लिए दिखाई देंगे यहां शो होंगे तब यह आप उनको फिल कर सकते हैं मान लो यहां पर कोई स्टेट कोई UP का कंडिडेट है कोई कंडिडेट UP का है तो उसको राजस्थान की कोलेजें ओल इंडिया की तो दिखाई देंगी लेकिन स्टेट कोटा की दिखाई नहीं देंगी चाहिए वो परसेंटी स्टेट फोटा के लिए अदर कंडिडेट भी ऍलीजीवल हनगी, 85% स्टेट के लिए उसी स्टेट के कंडिडेट eligible रहेंगे उनी को वो college शोफ होगी तो ये तो हो गया 24 फिलिंग की बात की कैसे कैसे ये 24 फिलिंग के दोरान आपको college शोफ होगी अब हम बात करते हैं आगे कि इसके क्या-क्या rules नहीं जो state को दिये हैं DGHS ने कैसे कैसे ये counseling होगी तो सारे rules मैं आपको यहां पर बता देता हूँ उससे पहले मैं आपको बताओं कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाते हैं तो हमारी book download कर सकते हैं ओल इंडिया कोटा, इस्टेट, आयूस, वेटनरी सभी के लिए book available है और इसमें सबसे बड़िया बात यह है कि इसमें 24 list दे रखी है 2023 के लिए उसकी मदद से आप 24 फिल कर सकते हैं और अपना dream college ले सकते हैं इसमें 4 साल की cut-off दी गई है जिसके according आप idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी college कहां पर मिल सकती है bonds की detail दे रखी है other process दे रखा है इसके अलावा जो state की book है उसमें भी ये सारी facility दे रखी है और state wise counseling process दे रखा है कैसे कैसे ये counseling process होगा इसके बाद में open states जिनके जो private colleges हैं वो open states यहां पर आपको उसकी cut-off वगरा और seats वगरा फीस वगरा के बारे में इसमें जानकारी दीगी तो मैं सोचता हूँ ये book आपके लिए काफी helpful रहेगी जैसी आप ये book download करेंगे हम आपसे संपार कर लेंगे आप हमारी paid service भी ले सकते हैं अब बात करेंगे rules की जो rules से later में दे गए हैं DGHS ने later दिया है सभी states को उसमें ये जो 6 points से ये main है वो ही points इसको दिखाया गया है मैं यहां पर simple language में वो points बता देता हूँ पहला point है एक ही portal पर एक ही counseling होगी मतलब यह मैं बता चुका हूँ कि state की counseling और All India की counseling एक ही जगय होगी यानि कि उसकी MCC करवा सकती है 15% seat के लिए open seat के लिए और state उठा 85% के लिए चाहे government college हो चाहे private college हो चाहे DMD University हो ESIC हो जो भी हो एक ही जगय counseling होगी state counseling नहीं होगी इससे student को काफी फाइदा होगा अब यह जो 85% और 15% counseling होगी इसका जो मैं twice filling का procedure बता दिया है मैंने तो यह आपको समझ में आ गया होगा कि यह किस परकार से counseling होगी यानि कि एक ही जगय सभी college आपको शोप होगी इसमें अब जो twice filling का इसमें procedure रहेगा अभी क्या होता है आपको MCC की अगर बात करें choice filling करनी होगी लेकिन अभी जो twice filling होगा इस procedure के अंदर वो सिरफ एक ही बार होगा यानि कि first round के time में ही होगा यह choice filling जो भी seat increase होगी वो first round से पहले पहले increase हो जाएंगी second round या mop up round में कोई seat increase नहीं होगी क्योंकि जब आप से twice एक बार ली जा रही है तो फिर seat increase होने का आगे कोई मदलब भी नहीं निकलता है तो first time में ही choice ली जाएगी यह माराश्ट्री स्टेट में हुआ करता था पहले अलांकि माराश्ट्री स्टेट ने भी पिछली साल rules बदली कर दिये हैं MP में भी ऐसा होता था कि first or second first round में ही choice से ली जाती थी बाद में आगे choice नहीं ली जाती थी reporting system reporting system यह होगा कि अभी जो जिस प्रकार से किया जा रहा है possibility है first or second round virtual reporting होगी पहले ऐसा होता था first round में seat alert होगी college में जाओ वहाँ join करो fees deposit करो फिर second round के 24 फिल करो 24 फिल करने के बाद upgrade हो जाती तो first round की college में फिर से जाओ वहाँ से documents लो और नहीं college में एक बहुत बड़ा चक्कर लगता था student को बहुत बड़ा पैसा इसमें खर्च हो जाता था तो अभी जो reporting होगी वो virtual reporting होगी मतलब software के अंदर ही आपको report करना है वहाँ आपको fees deposit करना है वहाँ आपको documents से submit करने है ये सारा system आपको first और second round में virtual reporting होगी और mop up round होगा वो physical reporting होगी मोप up round में physical reporting का मतलब तब जाके आपको college में वो seat ले लेनी है seat पर report कर देना है mop up round में और mop up round में जब आप seat पर report कर देंगे तो final हो जाएगा ऐसा ही documents verification भी online होगा अगर आपको college alert हो जाती है college alert होने से पहले documents verification नहीं होगा जब college alert हो जाएगी तो फिर documents verification होगा और आप fees के सारा documents भी upload करेंगे और वो documents college दवारा एक बार चेक किये जाएगे और फिर आपका admission confirm हो जाएगा अपग्रेडेशन का system अभी ऐसा होता है कि second round तक ही seat अपग्रेड होती है first round के बाद second round तक seat अपग्रेड हो जाती है mop up में seat अपग्रेड नहीं होती जब इसमें एक ही बार choice filling ली है अगर उपर seat खाली रही उसकी merit से उपर तो उसके seat अपग्रेड हो जाएगी अगर खाली नहीं रही तो same seat उसके लिए मिलेगी और इसके बाद में अगर second round में भी ऐसा रहा seat खाली मिली तो second में अपग्रेड नहीं तो mop up में भी अपग्रेड हो जाएगी और mop up में रहेगा तो ओनलाइन लेकिन वो यह आगे किस परकार से रखा जाता है इसमें मेरे खाल से जो एक्जस्टिंग सिस्टम चल रहा है इस्टे वेकंसी राउंड के लिए ऐसा ही होना चाहिए इसमें लेकिन मोपप राउंड तक के रूल्स यह चेंज हो जाएंगे अब सिस्ट शेर करेंगे mcc को और एक सोफ्टीवेर में mcc द्वारा सोफ्ट्वेर बनाया जाएगा जिसमें सिट शेरिंग होगी जो प्राइवेट के रूल्स हैं वो तो मेरे ख्याल से ऐसे रहेंगे जैसे करनाटका में रूल हैं कूछ सीटें गॉर्मेंट की हैं और खुछ सी seat अगर government candidate के लिए है तो करनाट का state 85% private की seat अपने state के candidate के लिए रखेगा domicile के लिए और 15% seat open रखेगा तो इस परकार का ये counseling होगा private colleges के लिए सभी states के लिए अलांकि जो later देया है उसमें ये लिखा गया है कि सभी states के लिए open रहेंगी लेकिन हम मान रहे हैं कि जो state अपने state में private college में government quota देते हैं हो सकता है वो government quota अपने state के लिए रखेंगे और जो बाकी open seat है वो सभी के लिए open रहेंगी तो इस परकार से ये counseling rules से DGHS ने सभी states को दिये हैं तो इस परकार से ये counseling हो सकती है इसकी अब loss और profit की बात करें देखो profit सबसे ज्यादा student को होगा लेकिन loss भी होगा कम student को सबसे कम student को loss भी होगा अब profit तो कैसे होगा profit के लिए तो हमने देखा है कि आपने एक ही जगे एक ही platform पर आपको counseling करवानी है तो ये तो ये फाइदा है एक तो आपकी counseling एक ही platform पर हो जाएगी जगे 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 आपको registration नहीं करना पड़ेगा दूसरी बात इसमें mop up तक up gradation होगा आपको बार-बार choice will नहीं करनी ही है तो ये काफी सारे profit होंगे student को अब low skin किन student को होगा तो पहले कैसे होता था पहले ऐसे होता था कि student कभी state में भागते थे कभी mcc की तरफ में भागते थे और second round के बाद student में एक दर लग जाता था कि हमें seat नहीं मिलेगी तो वह BDS की तरफ ले लेते थे और private colleges में admission ले लेते थे तो बीच से student निकल जाते थे private college में निकल जाते थे या कोई BDS ले लेता था या फिर other courses में निकल जाते थे तो निकलने से नीचे वाले students की stray vacancy round तक possibility बन जाती थी पहले लेकिन अभी वह possibility उन candidates की नहीं मिलेगी जो नीचे वाले candidates की possibility बनती थी वह नहीं मिलेगी तो उन candidates को loss होगा लेकिन उनके उपर वाले जो candidate मैंने बताया जो डर के BDS में admission ले लेते थे इस्टेट के पता लग जाएगा first round में, क्योंकि इसमें छोडने वाला कोई option तो रहेगा नहीं, क्योंकि एक ही seat, एक ही candidate को alert होगी, चाहे वो all India की alert हो रही है उसको, या state को उठाकी, तो जब एक student को एक ही seat alert होगी, तो उस वो first round में alert हो जाएगी, या ज्यादा से ज्यादा किसी ने seat जाएगी, क्योंकि महाराष्टर MP की तरह तो है नहीं इसमें, कि आपका अगर all India में हो गया, तो वो seat vacant होगी रहे, नीचे वाले candidates को मिलगी, वहां तो सिरफ जब counselling एक ही है, तो student seat कौन सी छोड़ेगा, student तो seat छोड़ेगा इनी first round के बाद में, उसके upgrade का chance तो तब बनता है जब उपर वाले candidate seat छोड़ेंगे, और एक ही बार twice फिल होगी, तो ये फाइदा भी है student को, और जो जिन student को जो भूले भटके हैं, इस्टे vacancy में seat मिलती थी, उन student को, जो कुछे की student होते थे, उनको seat नहीं मिलेगी, अब बात करें कि ये common जो counselling है, क्या इस साल से लागू ह होगी, तो मैं आपको clear cut बता दूँ, इस साल से इस common counselling लागू होने की कोई possibility नहीं है, इसका कारण ये है, state quota के forum fill हो चुके हैं, यानि कि केरिलाई state के forum fill हो चुके हैं, और आज तमिलनाडू state का भी notification आ गया है, state counselling के लिए, तो 2023 में ऐसी कोई possibility नहीं बन रही है, कि ये common counselling इस बार करवाई जाए, क्योंकि संकेत इस प्रकार से मिल रहे है, state quota के registration अलड़ी हो चुके हैं, और दूसरी बात ये है कि इसके लिए एक software तयार करना पड़ेगा MCC को, तो इस software के अंदर सारी state की eligibility feed करनी पड़ेगी, कोन सा student किस state की eligibility रखता है, वो सारा का सारा इतना में नहीं हो सकता, क्योंकि 31 अगस्ट के लिए एक deadline दे गई है, कि इस साल MBBS admission 30 अगस्ट तक complete हो जाएंगे, तो इतने कम समय में ये हो पाना ना मुमकीन है, तो मेरी जो राय है, वो यही है, कि इस बार common counseling किसी भी हालत में नहीं हो सकती, जो पिछले साल system था, वही system इस बार रहने की possibility है, region